Namaskar Dosto, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। तो आज की इस video में तो मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन को बैठे-बैठे ट्रैक कर सकते हैं, उसकी लोकेशंस जान सकते हैं, अपने फ़ोन को आप कहीं से भी बैठ के लॉक या अनलॉक कर सकते हैं, आप उसके डेटा को पूरा डिलीट कर सकते हैं, आप उसके डेटा का बैकअप ले सकते हैं। ऐसे ही काफ़ी सारे फीचर इसके साथ ही में आपके जो कॉल लॉग्स हैं, कॉल डेटा को आप वापस ले सकते हैं अपना। बहुत सारे ऐसे कमाल के फीचर्स आप इस सैमसंग के फ़ोन्स में कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी सैमसंग का डिवाइस है जो कि एंड्रॉयड 10 बेस्ड है और अपडेटेड है लेटेस्ट वर्जन के साथ जो भी उसमें अवेलेबल है इस समय। तो दोस्तों is video में मैं देने वाला हूं आपको बिल्कुल live demo, कोई भी मैं इसमें आपको डायरेक्टली करके दिखाने वाला हूं अपने सिस्टम में कि कैसे आप इस चीज़ को कर सकते हैं। इसके लिए बस आपको इंटरनेट कनेक्शन चाहिए होगा अपने लैपटॉप में। अगर आपने पहले से कुछ सेटिंग्स को ऑन करके रखा होगा अपने फ़ोन्स में तो आपको नहीं ज़रूरत पड़ेगी इंटरनेट की। बाकी अगर इंटरनेट की कनेक्टिविटी आपके फ़ोन में है तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो होने वाली है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और कमाल की। साथ ही मैं अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने इसी चैनल पर ऐसे कमाल के वीडियोस को लाता रहता हूँ। तो चलिए आज की कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि हमारे फ़ोन में एक सेटिंग्स में जाके उसके बाद अगर हम अपने बायोमेट्रिक्स एंड security में जाते हैं तो यहाँ पे हमें find my mobile का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इस find my mobile के ऑप्शन को या तो आपका ये पहले से ऑन होगा, अगर नहीं ऑन है तो आप इसको ऑन कर लीजिए। अब देखिए इसे ऑन करने के बाद आपको सबसे पहला स्टेप ये करना है कि अब अगर अभी तक आपने इस फ़ोन में किसी जीमेल अकाउंट या फिर सैमसंग अकाउंट को अटैच नहीं किया अपने सैमसंग के फ़ोन्स में, तो वो सबसे पहले कर लीजिएगा, क्योंकि उसके बिना आपका ये फीचर काम नहीं करने वाला है। आप चाहे जो सेटिंग कर लीजिए, आपके पास एक जीमेल का अकाउंट होना चाहिए जो कि सैमसंग के फ़ोन्स के साथ लिंक हो। अब इसके बाद देखिए आपको इसमें तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, आप साइड में मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, remote unlock, send last location, offline finding. तो Remote Unlock का मतलब ये है कि देखिए हम अपने फ़ोन को कहीं से भी बैठे-बैठे अनलॉक कर सकते हैं। इसका कुछ प्रोसीजर होता है, वो मैं आपके live demo में दिखाने वाला हूँ। इसी के साथ सेंड लास्ट लोकेशन, मान लीजिए आपकी बैटरी कुछ सर्टेन लेवल के अराउंड डाउन हो गई, बाय डिफॉल्ट इसमें कितना सेट है ये तो मेरे को नहीं मालूम, लेकिन 5 या 10% के अराउंड सेट होगी। तो उस अराउंड कितनी आपकी बैटरी थी वो अगर लेवल पार कर जाता है नीचे, तो उसके बाद आपकी लास्ट लोकेशन भी सेंड होकर इसमें आ जाएगी। उसके बाद अगर आप ऑफलाइन फाइंड करना चाहते हैं, मान लीजिए आपका फ़ोन नेटवर्क कनेक्टेड नहीं है, आपने किसी ने आपके फ़ोन का नेटवर्क कनेक्शन ऑफ कर दिया है, तब भी आप लास्ट लोकेशन को ट्रैकिंग कर सकते हैं, यहाँ तक कि आपकी लेटेस्ट लोकेशन मिल जाएगी। तो ऐसे ही कमाल के फीचर्स को आप कैसे इंस्टेंटली यूज़ कर सकते हैं, वही मैं आपको live demo में यहाँ पे शो करने वाला हूँ। शुरुआत में जब आप सबसे पहले ये चीज़ करेंगे तो कुछ आपको वेरिफिकेशन मांगेगा, तो आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको स्टेप भी फॉलो कर देना है। उसके बाद अपनी जीमेल एड्रेस पे, जीमेल एड्रेस पे आपको वेरिफिकेशन मांग लेगा, वहाँ पे जाके आप ओके कर दीजिए, तो ये आप यहाँ पे साइन इन पे पहुँच जाएंगे। इसके बाद देखिए आपको सिंपली करना है साइन इन पे क्लिक। अब देखिए साइन इन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो उसके बाद हो गए कि यहाँ पे आपका या तो ईमेल नंबर या फिर फ़ोन नंबर। तो मैंने फ़ोन नंबर तो यहाँ पे अटैच कर नहीं रखा है अपना, सॉरी ईमेल या फिर फ़ोन नंबर, तो फ़ोन नंबर तो मैंने अटैच कर नहीं रखा है। अब देखिए आपको जाना है अपने कंटिन्यू विद गूगल में। जब आप कंटिन्यू विद गूगल करते हैं तो यहाँ पे देखिए मेरा अकाउंट आ जाता है। यहाँ पे मैंने अपने अकाउंट पे क्लिक कर दिया, आप सिंपली साइन इन कर जाइए, उसमें कोई भी टफ प्रोसेस नहीं है, काफ़ी ईजी है। लेकिन अगर आप इसको कर लेते हैं तो जब आपको इंस्टेंटली करने की ज़रूरत होगी तब आप इसको कैसे कर पाएंगे, तो आपको ये चीज़ सीख लेनी चाहिए। तो ये तो इंटरनेट कनेक्टिविटी पे भी डिपेंड करेगा कि आपका, हाँ, और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए आपके सिस्टम पे, बिना इंटरनेट कनेक्शन के ये काम नहीं करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी जो वेबसाइट है ये पूरा यहाँ पे इन्होंने ओपन कर दिया और ये अभी ट्रैक कर रहा है मेरी लोकेशन। और देखिए इसने मेरी लोकेशन को भी कुछ कुछ हद तक ट्रैकिंग कर ली है। अब ये थोड़ी और अच्छी तरीके से शो हो जाएगी। देखिए इधर साइड में मेरा Samsung Galaxy M21 भी लिख कर आ रहा है। उसके बाद चेकिंग स्टेटस, अभी ये चेक कर रहा है स्टेटस क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे 9 फीचर्स इसने दे रखे हैं। Ring, lock, track location, erase data, backup, retrieve messages, unlock, extend battery life, set guardians. तो देखिए आपको मेरी स्क्रीन पे भी कुछ ग्रीन टिक्स देखने को मिल रहे होंगे। इसका सिंपली ये मतलब है कि मैंने इसको यूज़ कर रखा है, इस वजह से ग्रीन टिक्स आ रहे हैं। बाकी अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे तो कोई भी टिक्स नहीं आएंगे। तो देखिए तब तक ये मेरी लोकेशन को ट्रैक करता है। मैं यहाँ पे तो देखिए इसने मेरा, मैंने आपको बता रखा है मैं उत्तर प्रदेश के उन्नाव डिस्ट्रिक्ट में रहता हूँ। तो देखिए उन्नाव इसने यहाँ पे शो कर दिया है और आप देख सकते हैं आप जितना अंदर जाना चाहें जा सकते हैं। आपको बिल्कुल ये एग्जैक्ट लोकेशन मेरे फ़ोन की ये ट्रैक करके देता है। तो आप देख सकते हैं एग्जैक्टली लोकेशन बिल्कुल इसने ट्रैक करके दी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जैक्ट लोकेशन आपको अपने फ़ोन की मिल जाएगी। अब देखिए यहाँ पे आपको साइड में माई डिवाइस में गैलेक्सी M21 देखने को मिल रहा होगा। तो इसमें आपको देखिए टैप करना है, आप इसका नेम जो भी है वो यहाँ से बैठे-बैठे एडिट कर सकते हैं। इसी के साथ आप रिमूव भी कर सकते हैं इस डिवाइस को यहाँ से। इसी के साथ आप ई एम आई की I M E I information भी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है जब अपने फ़ोन को एक्सचेंज करते हैं या फिर सिम कार्ड के समय में कभी-कभी ज़रूरत पड़ती है। सेफ्टी डिवाइसेस में भी ज़रूरत पड़ती है जब हम सेफ्टी फीचर्स को कुछ इसके जानना चाहते हैं। तो देखिए अब मेरे फ़ोन में अभी देख सकते हैं आप, सिंपल मेरा फ़ोन लॉक्ड है। अब मुझे अपने फ़ोन को मान लीजिए रिंग करना है, सबसे पहला ऑप्शन। तो कभी-कभी क्या होता है हमारा फ़ोन कहीं भी रखा रह जाता है, हमें मिलता नहीं है, घर में कोई होता नहीं है दूसरा रिंग करने वाला। तो सिंपली देखिएगा अभी ये मेरा फ़ोन है, मैं आपको माइक पे सुना भी दूंगा। और इसमें ये खास बात है जो इनके अपडेट्स आए हैं मैं उस पर बता रहा हूँ। जब ये रिंग होता है तो आप, आपका फ़ोन म्यूट हो, कुछ भी हो, वाइब्रेशन मोड पे रखा हो, साउंड वॉल्यूम किसी ने लो कर दी हो, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपको फुल वॉल्यूम पे अपनी साउंड इसकी सुनाई देगी। तो देखिएगा रिंग मैंने किया, अब देखिए तो आप देख सकते हैं आपको क्लियरली सुनाई दे गया होगा कि कितनी अच्छी तरीके से ये फंक्शन वर्क करता है और काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है। अगर हम लोग परमानेंटली डेस्कटॉप डेस्कटॉप यूज़ करते हैं, आप इसको किसी अदर फ़ोन में भी कर सकते हैं, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। आप सिंपली डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लीजिए या फिर आप सिंपली इनकी वेबसाइट पर भी जाके इस चीज़ को कर सकते हैं। अब देखिए लॉक करना है मुझे अगर फ़ोन, तो अभी देखिए यहाँ पे मेरा फ़ोन अभी देख लीजिए आप अनलॉक है। तो यहाँ पे मैं लॉक पे क्लिक करता हूँ तो देखिए आपको स्क्रीन पे भी शो हो रहा होगा enhance your security, your phone is locked, sorry but you can add more protection. Sorry, अब हम लोग इसको रीट्राई करते हैं। अब देखिएगा अब मेरे से ये पिन मांगेगा, तो पिन मांगता है, ये पिन इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि देखिए आपको अगर पिन याद हो इसका तो आप इसको सिंपली बैठे बैठे कहीं से भी लॉक कर सकते हैं। तो आप अपना लास्ट पिन यहाँ पे एंटर कर दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने पिन एंटर कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे इमरजेंसी कॉन्टैक्ट में डोमेस्टिक या फिर इंटरनेशनल, तो हम डोमेस्टिक रखते हैं। उसके बाद यहाँ पे the phone has been lost, तो इसको आप ऐसे रहने दीजिए। अब मैं क्लिक कर देता हूँ लॉक पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा फ़ोन ऑटोमेटिकली लॉक हो गया कितनी अच्छी तरीके से, और इसमें ऊपर लिखकर आ भी गया है phone lock, this phone has been lost. ये मैसेज है, आप कोई भी इसमें मैसेज अपना कॉन्टैक्ट नंबर या फिर अपना नेम, मान लीजिए आपका फ़ोन खो गया, किसी अच्छे आदमी को मिल जाता है, तो वो आपको ईजिली पहुंचा सकता है। और इसके बाद अगर आपको अपना फ़ोन खोलना है तो आपको सिंपली पिन अपना डालना होगा, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। और आप यहाँ स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, ईजिली आपको बता देगा कि आपका फ़ोन लॉक है या फिर नहीं लॉक है। तो आप इसको फीचर को यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ आप लोकेशंस को ट्रैक ऑन कर सकते हैं। अब आप जब लोकेशन ट्रैक लोकेशन पे क्लिक करते हैं तो देखिए ट्रैकिंग मैंने करी थी इसकी सेकेंड ऑफ दिसंबर छः बज के बाईस मिनट पे शाम को। तो इसी के साथ आप रीस्टार्ट कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन क्या करता है यार, हर पंद्रह मिनट में आपकी लोकेशन भेजेगा। मान लीजिए आपकी लोकेशन चेंज हो रही है डिवाइस की, तो हर पंद्रह मिनट में ये अपडेट करेगा। इसको आप चेंज नहीं कर सकते, ये आपको पंद्रह ही मिनट के इंटरवल्स में मिलेगी। अब आप इरेज डेटा को, इस फीचर को यूज़ करने से सौ बार पहले सोच लीजिएगा, क्योंकि अगर आप इसे कर देते हैं, पहली बात इरेज डेटा के लिए आपकी ईमेल आईडी पे एक वेरिफिकेशन आएगा, उसे आपको क्लिक करना होगा। आप वो क्लिक कर देंगे, अपने आप आपका डेटा इरेज हो जाएगा और ए टू जेड कुछ भी आपके फ़ोन में बाकी नहीं रह जाएगा। मतलब बस फैक्ट्री रीसेट नहीं होता है, लेकिन पूरी तरीके से एक तरीके से आपका फ़ोन वाइप आउट हो जाएगा। यहाँ तक कि जितने पासवर्ड्स हैं, जितने ईमेल अकाउंट्स हैं, जो भी आपका डेटा है, सब कुछ आप वाइप आउट कर सकते हैं अपने फ़ोन से सिर्फ एक क्लिक से। तो ये काफ़ी कमाल का फीचर है। इसी के साथ आप साइड में देख सकते हैं आपको बैकअप का ऑप्शन देखने को मिलता है, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर है। आप अपने जो भी आपका डेटा है उसको बैकअप करके ही रेज कर सकते हैं, काफ़ी सिक्योरिटी मिलती है हमको। इसी के साथ आप कॉल मैसेजेस, जो कॉल लॉग्स हैं और मैसेज हैं, उनको आप रिट्रीव कर सकते हैं, उसको आप यहाँ पे अपने स्क्रीन पे निकाल सकते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से वो आ जाएंगे। इसी के साथ अपने फ़ोन को आप अनलॉक कर सकते हैं। अब देखिए अनलॉक करने के लिए प्रोसीजर थोड़ा सा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए अनलॉक पे क्लिक करेंगे आप। दोस्तों मैं इस फीचर को आपको करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि इस फीचर में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है अगर आप इस फीचर को यूज़ करते हैं तो आपके जितने भी पासवर्ड्स हैं, फेस अनलॉक है, फिंगरप्रिंट्स है, वो सभी डिलीट हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली ईमेल पे जाना है, अपने वेरीफाई पे क्लिक कर देना है और उसके बाद ये यहाँ पे अनलॉक हो जाएगा आपका डिवाइस। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हमें security मिलती है। इसी के साथ आप एक्सटेंड बैटरी लाइफ, हाँ ये बड़ा कमाल का फीचर है। देखिए ये एक्सटेंड बैटरी लाइफ है जो आपके मैक्सिमम पावर सेविंग का ऑप्शन होता है आपके फ़ोन में। बैठे बैठे आप उसको ऑन कर सकते हैं। मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। देखिए मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ एक्सटेंड पे, देखिएगा आपको कुछ शो होगा यहाँ पे, ये देखिए। I hope आपको कुछ कुछ विजिबिलिटी आ रही होगी इसकी। ऑफ आप इससे नहीं कर सकते हैं, आपको वापस वहीं जाना होगा अपने फ़ोन में और फ़ोन में जाके अपने मैक्सिमम पावर डेटा सेविंग को ऑफ कर देना होगा। तो ये काफ़ी आपको अच्छा और security वाला फीचर देखने को मिल जाता है। इसी के साथ आप गार्जियन सेट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको किसी को फ़ोन देना है, दो तीन महीने के लिए आपके पास नहीं है फ़ोन, तो आप किसी को गार्जियन बना सकते हैं एक तरीके से, वो भी इसमें काफ़ी अच्छा फीचर है। थोड़ा सा ईमेल आईडीज़ और वेरिफिकेशन लगेगा, काफ़ी अच्छी आपको security देखने को मिल जाती है। इसी के साथ आपको इसमें बैटरी बैकअप तक शो हो जाता है, कि सॉरी बैटरी परसेंटेज शो हो जाता है कि कितना आपका बैटरी परसेंटेज इस समय फ़ोन में अवेलेबल है। अब इसी के साथ दोस्तों आपको सेटिंग्स में जाके, सेटिंग्स में आपको मैं दिखा देता हूँ शो करके। देखिए जैसे ही आप सेटिंग्स में जाते हैं यहाँ पे, तो इधर साइड आपको देखिए यहाँ पे download personal data, erase personal data, तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क कर जाता है। और इसी के साथ आप काफ़ी सारे मल्टीपल डिवाइसेस इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। और पहली बात यह है कि इसमें जो अपडेट्स करें हैं सैमसंग ने अभी रिसेंटली, उसमें प्रिसाइज लोकेशन बहुत अच्छी तरीके से आ जाती है। तो अगर दोस्तों आप ये सीख लेते हैं तो आपको इंस्टेंटली जब भी यूज़ करना होगा तो काफ़ी अच्छी तरीके से आप इन फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको इस वीडियो से कुछ जानने को मिला होगा, कुछ नॉलेजेबल लगी हुई वीडियो। अगर आपको ऐसा लगा तो इस वीडियो को लाइक देना मत भूलिएगा। साथ ही में कमेंट में कोई आपका सवाल है तो वो भी आप कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों मैं कुछ सोच रहा हूँ और भी काफ़ी इंटरेस्टिंग ऐसी कमाल की वीडियोस बनाने के लिए आप सभी के लिए। आप ऐसा मत सोचिएगा कि मैंने इस सिर्फ सैमसंग के लिए इस वीडियो को बनाया है, m21 के लिए। आपके पास कोई भी सैमसंग डिवाइस है तो आप ईजिली इसको यूज़ कर सकते हैं और टोटल सिक्योर है, आपका डेटा कहीं भी लॉस नहीं होने वाला है। और सबसे ज़्यादा आपको ट्रैकिंग आनी चाहिए, क्योंकि जब हमें ज़रूरत होती है उस चीज़ की तब हमें ट्रैकिंग नहीं आती है। तो अगर आपको ट्रैकिंग अच्छी तरीके से आ गई एक तरीके से, तो बस पाँच मिनट लगते हैं, पाँच मिनट से ज़्यादा का काम नहीं है। तो आपका जब भी फ़ोन खोएगा तो आप ईजिली इसको पा, पा सकते हैं, अपने फ़ोन को ट्रैकिंग कर सकते हैं लोकेशन की। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पे हम लोग एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने इसी चैनल पर ऐसी कमाल के टेक वीडियोस को लाता रहता हूँ। तो अब हम मिलते हैं ऐसी कमाल की नई टेक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।